शिवनात नदी में लगातार बढ़ रहे जलिस्तर को देखते हुए SDRF टीम द्वारा स्थल का जैजा लेकर आमजनों से दूरी बनाए रखने की अपील की 36 प्रदेश में लगातार हो रही बारिश के साथ ही तैसिल दुर्ग में काफी बारिश हो चुकी है इसके साथ ही बड़े जलाशाय से पानी छोड़े जा रहे हैं जिसके चलते इस्थानी नदी शिवनात का जलिस्तर लगातार बढ़ते देखे जा रहा है इसे की मद्दे नजर SDRF टीम के कमांडेंड नागेंदर सिंग ने मंगलवार को दुर्ग शिवनात नदी के बढ़ते जलिस्तर को देखा साथी वहां खड़े लोगों को इसके खत्रे से आउगत भी कराया और अपील की नदी तड़ से दूरी बनाए रखें और अपरी घटना होने से बचें बतादें लगातार हो रही बारिश और जलाशय से छोड़े जा रहे पानी की वज़ा से नदी का जलिस्तर बढ़ने लगा है वही नदी तड़ पर सुरक्षा विवस्था को लेकर जिला प्रशासन और SDRF की टीम ने अपनी विवस्थाएं कर रही है साथी लोगों को तड़ से दूर रखने गेट भी बंद के गए हैं इस संबन में SDRF कमांडेंड डागेंदर कुमार ने अपनी प्रतिक्रिया दी गुमारिया नाला और सुखा नाला और मुंगरा वरासी लगबाग दज़र कुज़े पनी छोड़ा गया है अज इससे यहां का जलस्तर मुमरा है निकच का काफी बढ़ गया लगबाग है पान से छे पिच पानी उपर बेह रहा है और हमारे 29 लोगों गयारे पिक्टेम है जो पूरी तरीके से तयार है और हमारे पास 5 बोचस लाइब बोई लाइब जखे के इत्यादी जो है हमने तयार करके रखें इसके लाब प्योड़ों करें बिश्ता हमने प्रयाफ्त मातरह में कर लिया और लोगों को बार-बार समझाई दी जा रही है कोच्वारों सर पटवारियों के माद्धियम से और जो अस्थानी लोग हैं कि जो है नदी से दूर रहें और नदी के नजदिंग नहाएं और अभी नहाना दोना और अभी वाकूं से भी मेरा निवेदन है कि यूजो अपने बच्छों को अपने फैमिली को अभी नदी के पास पूछ दिन न भेजें जो है रिजर्म अपनी तैनाथ है वहां पे लाइन में जैसे अगर हमें कुछ सुछना मिलती है तुरांट हम वहां से रवाना होंगे देखे जो सेल्फी लेने के लिए आ रहे हैं या गुमने के जूलेना नहाएना क्योंकि अभी नदी में पानी बहुत ज़्यादा है पान से शेपिंग के उपर इनकट बह रहा है दस ज़र के उसे पानी छोड़ा गया है तो जलसतर अभी भी बढ़ने की संभावना है Grand A.C.N. News के लिए दुरुग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट